यहां जो ग्वेशन दिया वा है तो यहां पर तो यहां पर इन धरन दिक्वेशन दिया वा है that is sec x tan x tan y minus e ki power x into dx plus sec x sec square y into dy equal to 0 which is which is of the form 21 तर का form में बना हुआ है m dx plus n dy equals to 0 जहां पर m क्या है यह वाला टर्म है n क्या है यह वाला टर्म है वेर m equals to sec x tan x minus tan y minus e ki power x and n आपको दिया हुआ है and n equals to आपको दिया हुआ है sec x sec square y अब पार्शली पार्शली डिफ्रेंटिटिए इन विद रेस्पेक्ट तो य और एक्स रेस्पेक्टिवली रेस्पेक्टिवली कर यहाँ पर दो टर्म दो चीज़ है m और n यहाँ पर y और x दिया हुआ है तो m के लिए y रहे गा m के लिए x रहे गा तो यहाँ पर लिखेंगा पन डल m पन डल y हम पार्शली डिफेंटिटिट कर रहें तो यहाँ पर लिखेंगे बल्कि डेल लिखेंगे तो इस इकोस्ट वाट एम तो यह सेक एक्स टैन एक्स जो रहा एगा देट विल बीजी दो वैसे अपन जब निकालेंगे टैन एक्स निकालेंगे तो इस विल बी sec square y that will be constant और sec x कि कि में इसको x के respect में पार्शली दिटेंगे तो इस sec x tan x since we can see that both the values are same here तो इह लिखना पड़ेगा here del m upon del y equals to del and upon del x so the equation one consequence one you are now is a quick question the other given differential equation is an exact differential equation so the solution equation is integration of m d x where y equals to constant plus terms of and not containing x into d y equals to c तो यहां पर हमको पूरी की पूरी m की वाली रखनी पड़ेगी तो m हमको क्या दिया हुआ है यहां पर और लिखेंगे बिकार यहां पर इकॉल c d y तो m is what m is sec x tan x tan y minus e की पावर x तो यहां में लिखेंगे integration sec x tan x then tan y minus e की पावर x into dx where y is constant plus terms of n not containing x तो यहां पर हमको देखना पड़ेगा पहले कि इतने terms of n है यहां पर n अपने को एक ही term दिया हुआ है यहां पर multiplication है इसलिए एक term होगा जैसे कि हम देख सकते m के लिए क्या है आपर देखो यहां minus दिया हुआ है तो यहां पर हम बोलेंगे यहां पर यहां पर यहां पर आपढ़े तो यहां पर जो वैल्य रहे गे इंटो डी वाई equals to c और फिर यहाँ पिसको आप अपने solve करेंगे तो x के respect में करेंगे इसको तो sec x 10s का value क्या होगा sec x होगा 10y is constant तो इसका आप as it is लिख दो 10y e के पार x से क्या होगा e के पार x ही रहेगा इसका अपने solve कर लिए where y is constant यह आपका 0 है तो this will be 0 तो equals to c विच इस दो required solution